तो हम बात करने डाइश्बूर्ट रिपोर्ट अटोमेशन की लिए विपसाइट लाइड डॉट इंडिया या आइडिया डॉट कॉम पर जाके लाइफ रिक्लिक कर से लाइफ प्लास पर यह आपका कोर्स आता है डैश्बूर्ट इस एक्सलें लिए टके बन 20 से 30 हावर की है ओडें हम बात करें इसमें आपको डैश्बूर्ट विपरटेबल फॉर्मूला पॉर्ट विवें मैक्रों मेथाड फूर्ट फूर्मेटिंग द्स पन्दरा एक्जांपल आपको बताएंगे इसमें के टै लिएच्वोड ऐसे बना जा सकते हैं मैं आपको इसमें एक्सल कंप्लीट कवर कर रहा हूं आपको टॉपक्लीट कवर कर रहा हूं या कि हम एक्सल के अपैक्ट चाहब इसमें कैसे रिपोर्ट बनाते तो इसकी दो तीन क्लास होती जादा वाला क्लास नहीं होता है इसकी दो तिन क्लास डोनों के पड़ेंगे कि आपके लिए नहीं है इसका मसला यह नहीं कि इसका यूज नहीं आए की अब समझे रहे हैं साथ कुरेंट के लिए नहीं सीखते हैं कि यह सब्सक्राइब देखते होंगे कि हम हमारे जो है और एक रडार या यह कोई फाइटर बढ़ाना शुरू करता है अपनाने में दस साल पंद्रह साल लगते हैं सब्सक्राइब लेकिन आगे दो साल तीन साल चार सल बाद आप क्यों अच्छा चीज अच्छा है तो आप क्यों अच्छा चीज हो सकती तो थोड़ी सी रहेगी तभी तो आप उसको सही तरीके से कर पाऊगे और लेर्ण कर पाऊगे मैं खुद बोलाओं कि कवर नहीं कर रहा हूं ताकि आप इसके बारे में जान जाएगो कि डैश्वोट्स पावर्ड विया और टैबलू इस तरह के डैश्वोट्स बनाने के लिए ही यूज की जाते हैं तो इसलिए जो है हम आपको कव सब्सक्राइब करते हैं लेकिन पूरा नहीं जितना एक डैश्वोट के लिए चाहिए कि मैं आपकी जो आप पूछ रहे हो बात हम समझ पार है रिपोर्ट कोई भी आटोमेशन होता है जोरी नहीं कि मैं चीज सिखा रहा हूं वही आप आपको ऑफिस भी उच करो है जो अभी आपके बास रिपोर्ट है हमेशा वही रहेगा छे में में बाद आपका डेटा चेंज हो सकता है आपकी पूफाइल चेंज हो सकती है कि आपको किसी भी तरह को रिपोर्ट को करने के लिए है कि आई है इसलिए आप देख सकते हैं कि मैं तरह के रिपोर्ट पर आपको एक्जाम्पल दे रहा हूं जैसे क्पी आई का लग कर रहा हूं इस निए प्रफाइनेशल के भी दे रहा हूं एसा नहीं कि फैनेशल है तो फैनेश बहले बंदा ही करेगा इसको ज्यादा समझाने के लिए मैं गूगल पर आऊंगा तो आपको ज़दा समझ में आएगा मैंने यहां पर टैश्वोर्ट कर लिए और आप इमेज पर आए इतने सारे डैश्वोर्ट दिख रहा है अब जैसे देखिए सेल स्थेटर आप अब ऐसा थोड़ी है कि सेल्स टैसफोर्ट में इसा कर सकते हम सेम स्ट्रॉक्चर को लेकर हम सर्विस डैश्वोर्ट भी तो बना सकते हैं कंप्लें डैश्वोर्ट नहीं क्या लिए इसका इस आपके अपने रिपोर्ट को इस तरह से मैनेज है इस तरह से एप को समझते हैं तो आपको हम आपको बस इसका तरीका समझाते हैं कि कि तरह इसलिए हम बताते आपको अगर रिपोर्ट बनाने का अर्टमेशन जिसको समराइशन बोलते हैं आपने सीख लिया तो आप सेश डैस्वोर्ट बना सकते ना उससे ऐसा तो नहीं मुला गया है एनी टाइप डेटा डीकन समराइज पीवर्ट तो सेम उसी तरह सिसका ही हो जाता है आपके लिए हैले कि इसके लिए आपको एक्सल की नोलेज पहले से ठीक आनी चाहिए पहले च सब्सक्राइब करने कर रहा हूं हम आपको बता रहा है कि इसको हम रिपोर्ट में कैसे कुछ नॉलेज है नियुक्त अपके लिए बेटर रहेगा कि आप जो है दूसरा जिसका मैं आपको लिंक हो कस है तुरुपती जी मैं आवाज आ रही है आपको आपके नहीं था इस कारण से आपको इंटरेट में नहीं करेंग ता तब आपके लिए ऐसे इंपोर्ट आपका प्रॉट्स याप चीज़ जान लेते हैं आप दिनुपती जी आप सब्सक्राइब city on the I am comfortable in English okay no problem because we are from the north india so we are comfortable in India but we also give the class in english so first I am understand what is the advanced excel what is the advanced अब, Microsoft never assign anywhere कि इस option इस एडवांस इस बाइस्स सो Microsoft ने कहीं भी मेंसर नहीं करगा है कि ए आपसे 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 आपस और एआपसे बसे आपसे बसे आपसे आपसे डेंग सेख अगेज आपसे आफसे देगाई है so if you have right here 20 and here the 30 when the copy the 20 paste on the 30 30 replace by 20 right now we have used the paste special in the paste special we select the operations in the operation we select the app now you can now 20 and 30 give the additional 50 will be paste so paste special operations select the addition to copy the paste calculated and result will be paste here 50 paste so here you can see how can you use the options paste special in the operation so you can multiply divide now come in the advanced section so i want to type the 20 percent here so 20 put the percentage sample and press the enter so 20 percent will be type here but i have typed the 20 percent now i want to apply the percentage here right so problem put how your percentage because in the excel one equal to 100 so you want to apply the percentage symbol after the entering data then should be enter the data in decimal 0.20 0.20 now we have applied the percentage percentage will be acceptable but problem is that we have a colleague so colleague we have a database my colleagues send the data in the number format but if the heading the percentage so according to my colleague this is the percentage but according the excel this is the number so i want to i want to calculate the 76 percent from the 500 so if 76 is the percent format now we just calculate with multiplications and get the result but 76 in the number format so now we have applied the same formula to get the wrong result and we have we have changed the our formula just like give the divide by 100 then give the result so problem is that if this is the largest data now we have give the small data set but we have received the largest data of the same and i want to convert every number in the decimal format so we have the two way first we have give the percentage sample raoji samajh me aarana aapko sir yes sir one by one a percentage symbol here but this is the very tedious job so now we have convert data in the decimal 0.76 0.89 so now we have select and apply the symbol but how can convert the data in the decimal 0.76 0.89 so now we have select and apply the symbol data in the decimal places so now we have used the these features i have typed the 100 in another shape like here and copy 100 and select the data right click paste special and select divide so every number divide by 100 every number divide by 100 and and number will be convert in the decimal now we have just put here the percentage symbol we have get the result percentage up you have compared same features we have give the example on c21 this is a simple example i have give the how can use how can apply and how can use the our feature paste special ka feature ka kaisse apply kiya jata hai maine aapko yaha pere simply pata hai इसको हम basic Excel कह सकते हैं Now we have created the one problem One big problem And now give the solution Through your Excel option And this is never forgetting आप कभी नहीं बुलेंगे इसको क्योंकि हमने एक problem का solution बताया एक feature अप्लाएगा So in the advanced Excel class My advanced class We have discussed every feature Like this example This is a very small example But you have got the every features Like this type of the example In every class You can also watch my videos on YouTube And YouTube have more than 6000 videos For like this type of the example